Haryana at nine P M news channel में आपका स्वागत है। आइए आपको कराते हैं खबरों से अपडेट। कोरोना महामारी की तीसरी लहर की आशंका, हरियाणा में बच्चों के लिए ये सभी तैयारियां शुरू। तीसरी लहर से बचाव के लिए हरियाणा सरकार की पहल। देश में कोरोना महामारी की तीसरी लहर की आशंका से पहले ही हरियाणा में तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। प्रदेश के सीएचसी स्तर के अस्पतालों में बच्चों के वार्ड एवं अन्य स्वास्थ्य सुविधाएं बढ़ाने के निर्देश खुद मुख्यमंत्री ने दिए हैं। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा कि अभी किसी भी प्रकार की ढिलाई नहीं बरतनी है। मुख्यमंत्री ने यह भी कहा कि बेशक अब कोरोना के नए मरीजों की संख्या काफ़ी कम हो गई है, इसके बावजूद हमें ढिलाई न बरतते हुए कोविड प्रोटोकॉल का पालन करना है। उन्होंने उपायुक्तों से दूसरी लहर के दौरान आई कठिनाइयों एवं उन्हें पार करने के लिए किए गए प्रबंधों के बारे में जाना। साथ ही तीसरी लहर की आशंका के प्रति सभी को सचेत एवं जागरूक रहने को कहा। उन्होंने कहा कि अगर सीएचसी पर कमरे बनाने की आवश्यकता महसूस हो तो उस दिशा में योजना बनाकर जल्द से जल्द काम शुरू किया जाए। उन्होंने सीएचसी में ऑक्सीजन बेड की संख्या बढ़ाने और फील्ड में सर्वे कर रही टीमों को अलर्ट रखने का निर्देश देते हुए कहा कि आवश्यकता पड़े तो सर्वे का दूसरा राउंड भी करवाया जाए। सीएचसी पर तैनात रहेगी एक सरकारी एम्बुलेंस। मुख्यमंत्री ने कहा कि हर सीएचसी पर एक एम्बुलेंस 24 घंटे तैनात रखी जाएगी ताकि वहां पर इलाज करवाने के लिए आने वाले लोगों का विश्वास बढ़े और आवश्यकता होने पर किसी भी गंभीर मरीज को तत्काल जिला अस्पताल में भेजा जा सके। इसके साथ ही ज़्यादा से ज़्यादा लाइफ सपोर्ट सिस्टम के साथ एम्बुलेंस को लेस करने के भी अधिकारियों को निर्देश दिए गए हैं। आयुष वेलनेस सेंटरों पर सुविधाएं बढ़ाने पर जोर। मुख्यमंत्री ने कहा कि अस्पतालों में अधिक बोझ न बढ़े, इस बात को ध्यान में रखते हुए लोगों को ऐसी जीवन पद्धति के प्रति जागरूक करने की योजना बनाएं। इसके लिए आयुष वेलनेस सेंटर पर सुविधाएं बढ़ाएं ताकि लोग कम से कम बीमार पड़ें, लोग निरोगी रहें। इसके लिए आयुर्वेद, योग आदि पर फोकस करते हुए बजट की व्यवस्था करने के भी निर्देश दिए गए हैं। इस योजना पर बजट खर्च होगा तो लोग अपने स्वास्थ्य के प्रति सचेत भी होंगे और बीमार भी कम पड़ेंगे। लगातार खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।